अब नवजाद शिशूओं को बिना किसी दवा के ठीक किया जा रहा है। इलाज में कोई मशीन नहीं, बलकी मा की जादूई छप्पी नन्हे मुन्नों को ठीक कर रही है। इस पूरी थेरेपी का नाम है कंगारू मदर केर थेरेपी। दरअसल ये खबर मध्य प्रदेश के खरगोन जिला अस्पताल से सामने आई है। यहाँ एक अनोखा इलाज किया जा रहा है, जिससे नवजाद बच्चे एकदम स्वस्थ हो रहे हैं। NICU में प्रिमेचोर और कमजोर बच्चों का इलाज मां के सपर्ष से किया जा रहा है। जैसे कंगारू मां अपने बच्चे को हमेशा अपनी ठैली में सेफ रखती है, ठीक उसी तरह मां भी अपने बच्चे को सीने से लगा कर रखती है। जिससे बच्चों को न सिर्फ मां की गर्मा हट मिलती है, बलकि उसकी धर्कनों और सांसों की ले से बच्चों को सुकून मिलता है। इसी ठेरेपी का नाम है कंगारू मदर केयर ठेरेपी। मां का सपर्ष नवजात की इम्मूनिटी को मजबूत करता है। बच्चे का बॉड़ी टेंपरेचर स्थिर रहता है। मां और बच्चे के बीच का बॉन्ड और मजबूत होता है। इससे सबसे बड़ा फाइदा दिया होता है कि बच्चों इंफिक्शन का रेट कम हो जाता है। डॉक्तरों के अनुसार इस ठेरेपी की शुरुआत जनवरी दो हजार चॉबीस में की गई थी और इसका असर हैरान कर देने वाला है। इस ठेरेपी से एंटिबायोटिक का इस्तेमाल 63.7% से घटकर 17% हो गया है। पिछले तीन महीनों में 632 में से 496 बच्चे स्वस्थ होकर घर लोटे। डिस्चार्ज रेट 78.4% पर पहुंच चुका है। जो पहले के मुकाबले काफी बहतर है। बच्चों की डेथ रेट 11% हो चुकी है। ये पहले की तुलना में बहुत कम है। थेरेपी से बच्चों की सेहत में सुधार हो रहा है। अस्पताल में भरती हर मां को इस प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी जाती है। और स्वास्थे कर्मियों की देखरेख में इसे अंजाम दिया जाता है। कंगारू मदर केर थेरेपी ने ये साबित कर दिया है कि कभी-कभी दवाओं से ज्यादा असरदार मां का प्यार और सपर्श हो सकता है। क्या आप यकीन कर सकते हैं कि इस अनोखे प्रोसेस से नवजातों का इलाज किया जा रहा है। बिना किसी दवाके इस प्रक्रिया में न केवल बच्चे का शारिरिक स्वास्थे सुधर रहा है। बलकि उसका मानसिक विकास भी तेजी से हो रहा है। वाकी मा की छप्पी में बच्चों का भविश्य और भी ज्यादा बेहतर होगा।